नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Daily one liners 17 March 2022। आज के इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स कौन कौन सा है चेक करते हैं। सबसे पहला मोटर वेसल राम प्रसाद बिस्मिल। देखिए, ministry of ports shipping and waterways ने एक लैंडमार्क अचीव किया है जब motor vessel Ram Prasad Bismil longest vessel बन गया है ever to sail on the Brahmaputra river. तो मोटर वेसल राम प्रसाद बिस्मिल का लेंथ कितना है? 90 मीटर्स है, 26 मीटर्स वाइड भी है। अब देखिए ये कहां से कहां तक सक्सेसफुली सेल किया? Haldia dock in Kolkata to Pandu port in Guwahati. ये दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ये मैप देखिए आप, इधर आपको दिख रहा है हल्दिया डॉक इन कोलकाता और इधर आपको दिख रहा है पांडु पोर्ट इन गुवाहाटी। तो ये कौन सा रूट फॉलो किया है? Basically Indo Bangladesh protocol route follow किया है। देखिए दोस्तों, एक बात मैं आपको बताऊं, recently national waterways, Indo Bangladesh protocol route, ये सारे काफ़ी न्यूज़ में आया है। तो ये मैप अच्छी तरह पढ़ लीजिएगा और जितने इंपॉर्टेंट पोर्ट्स है ना इंडो बांग्लादेश प्रोटोकॉल रूट्स में या फिर हमारा नेशनल वाटरवेज में, ये सब आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अगला है German open badminton 2022। Indian shuttler Lakshya Sen silver medal जीता है जर्मन ओपन बैडमिंटन 2022 में। गोल्ड मेडल किसको मिला? कुनलावुट विदिजान ऑफ थाईलैंड। वैसे जो जर्मन ओपन है एक एनुअल बैडमिंटन टूर्नामेंट है, classified as BWF world tour super 300 event. देखिए जितने इंपॉर्टेंट बैडमिंटन चैंपियनशिप्स है ना, वो BWF world tour super 300 event के अंडर आता है। वैसे BWF का फुल फॉर्म है badminton world federation. BWF का रैंकिंग्स भी होता है। वैसे रिसेंटली लक्ष्य सेन काफी न्यूज में था, इनकी जो रैंकिंग्स है काफी इंप्रूव हुआ है पिछले कुछ महीनों में। BWF rankings में टॉप कौन कौन करते हैं? सबसे टॉप पोजीशन में Olympic champion Viktor Axelsen of Denmark है, इसके बाद जापान केंटो मोमोटा है, अनदर डेन एंडेस एंटोनसन है, ठीक है। तो टॉप थ्री पोजीशंस मैंने आपको बता दिया। इसमें विक्टर एक्सेल्सन ऑफ डेनमार्क का नाम ध्यान दीजिएगा, ये टॉप पोजीशन है BWF rankings में। अगला है तेलंगाना क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन इंडेक्स। सबसे पहले क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन मतलब क्या होता है? देखिए एक एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन सिस्टम में जब नए क्रॉप्स ऐड करते हैं या फिर इंट्रोड्यूस करते हैं जिनका रिटर्न अच्छा है, वैल्यू अच्छा है, इसे क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन बोलते हैं। मतलब एक ही जगह में अलग अलग क्रॉप्स को ट्राई करेगा। तो तेलंगाना देश का पहला स्टेट बन गया है to record its crop diversification patterns. मतलब तेलंगाना स्टेट ने एक इंडेक्स फॉर्म किया है जिसमें उनका क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन पैटर्न्स के बारे में बताया है। तो इस इंडेक्स के हिसाब से तेलंगाना में total 77 varieties of crops grow करते हैं और उन 77 में only around 10 crops mostly grains are preferred for diversification. तो 77 वेराइटीज में से 10 क्रॉप्स जो है डाइवर्सिफिकेशन के लिए यूज करेगा। अब देखिए कौन कौन से districts in Telangana crop diversification में टॉप किया है? निर्मल, विकाराबाद एंड संगारेड्डी। देखिए जब भी कोई वन में कोई भी प्लेस का नाम आता है ना दोस्तों, वो आप नोट कीजिएगा, उसका जो ज्योग्राफिकल लोकेशन वगैरह नोट कीजिएगा। देखिए यूपीएससी का एक आदत है, जब भी इस तरीके का कोई न्यूज़ कोई प्लेस से आता है ना, उससे रिलेटेड कोई ज्योग्राफिकल क्वेश्चन पूछेगा, ऐसा हुआ है, ठीक है। इसलिए जब भी इस तरह कोई भी डिस्ट्रिक्ट्स का नाम वगैरह आता है, नहीं तो कोई भी हिस्टोरिकल प्लेस या कॉमर्शियल प्लेस का नाम आता है, तब आप नोट करके रख दीजिएगा। तो निर्मल, विकाराबाद एंड संगारेड्डी, ये तीनों तेलंगाना के डिस्ट्रिक्ट्स है। अब तेलंगाना के मोस्ट प्रिफर्ड क्रॉप्स कौन कौन सा है? Paddy, maize, pulses etcetera etcetera. And high priority crops for farmers in the state कौन कौन सा है? Wheat, jowar, bajra, chillies etcetera etcetera. अब आपसे मेरा एक सवाल है, ये बेसिकली तेलंगाना से रिलेटेड नहीं है, आंध्र प्रदेश से रिलेटेड है। ये चिलीज पढ़ने से मुझे याद आया, इधर चिलीज का स्पेलिंग गलत लिखा है, सॉरी फॉर that. अब देखिए, आंध्र प्रदेश में एक डिस्ट्रिक्ट है जहां की चिली बहुत फेमस है और इवन ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग भी मिला हुआ है। वो कौन सा डिस्ट्रिक्ट का चिल्ली है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। अगला है ह्यूज जापान अर्थक्वेक। देखिए, आप सबको पता है जापान एक अर्थक्वेक प्रोन कंट्री है, तो अगेन एक मासिव अर्थक्वेक स्ट्राइक हुआ है नॉर्थ जापान में फ्यूकुशिमा कोस्ट में, जो 7.1 मेजर किया रिक्टर स्केल में। देखिए 7.1 मैग्नीट्यूड मतलब उसका इंपैक्ट भी बहुत बड़ा होगा। और इस अर्थक्वेक की वजह से टोक्यो सिटी का जो इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन है वो पूरा डिसरप्ट हुआ, मोर देन 2 मिलियन होम्स को अफेक्ट हुआ। जापान मीटियोरोलॉजिकल एजेंसी का कहना यह है the quake hit at a depth of 60 kilometres below the sea. तो बिलो the सी 60 किलोमीटर नीचे इसका ओरिजिन हुआ था, जिसकी वजह से सुनामी अलर्ट भी दिया गया था। फॉर्चुनेटली सुनामी नहीं हुआ, तो जापान रेलवे का जितने ट्रेन सर्विसेज वगैरह वो भी सस्पेंड करना पड़ा। अब देखिए, the night time shaking came just days after Japan mark the 11th anniversary of a massive quake. देखिए, आप सबको पता होगा फ्यूकुशिमा न्यूक्लियर कैटास्ट्रोफ के बारे में, जो एक अर्थक्वेक की वजह से हुआ था। अब देखिए, Fukushima nuclear catastrophe one of the worst nuclear disasters है वर्ल्ड हिस्ट्री में। तो इसी का 11th anniversary observe किया था कुछ ही दिन पहले जापान में। अब उसके बाद अब ये मासिव अर्थक्वेक आया है। अब आप ये मैप देख लीजिए जापान का, आप सबको पता होगा नॉर्थ पैसिफिक ओशन में जापान है। जापान का वैसे कोई बॉर्डर कंट्रीज नहीं है, ओनली मैरीटाइम बॉर्डर कंट्रीज है, like South Korea, North Korea, Russia. And Japan और रशिया के बीच में सी ऑफ जापान है, जिसे ईस्ट सी भी बोलते हैं, ये आप ध्यान दीजिएगा। अब ये जो फ्यूकुशिमा है नॉर्थ जापान में कहीं इधर आएगा, ठीक है। अगला है Miss World 2021, Karolina Bielawska from Poland won the crown of Miss World 2021। इस बार seventieth edition of beauty pageant हुआ था, कहाँ पे? सान हुआन प्यूर्टो रिको में। 2020 में मिस वर्ल्ड कंपटीशन नहीं हो पाया कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक की वजह से। सो 2019 का विनर कौन थी? टोनी एन सिंह ऑफ जमैका। वैसे इंडिया को कौन रिप्रेजेंट किया था? मानसा वाराणसी, जो मिस इंडिया वर्ल्ड थी, राइट। अब देखिए, मानसा वाराणसी टॉप 13 में आई थी, पर टॉप 3 में आ नहीं पाया। इससे पहले इंडिया ने मिस वर्ल्ड क्राउन जीता था जब मानुषी चिल्लर टाइटल जीती थी। तो दोस्तों मिस वर्ल्ड 2021 प्यूर्टो रिको में हुआ है, तो प्यूर्टो रिको के बारे में भी बेसिक डिटेल्स चेक कर लेते हैं। प्यूर्टो रिको एक छोटा सा आइलैंड कंट्री है कैरिबियन सी में, जो एक अनइनकॉर्पोरेटेड यूएस टेरिटरी है।
प्यूर्टो रिको का कैपिटल है सैन हुआन। अब आप पूछोगे अनइनकॉर्पोरेटेड यूएस टेरिटरी का मतलब क्या हो गया? मतलब यह है दोस्तों, प्यूर्टो रिको एक सेल्फ गवर्निंग कंट्री है, पर अल्टीमेट पावर जो है वो यूएस कांग्रेस के पास है। और even United States arm forces जो है एक्सटेंसिव कंट्रोल भी एक्सरसाइज करते हैं प्यूर्टो रिको में। आपने शायद काफी न्यूज भी सुना होगा प्यूर्टो रिको के कंडीशन के बारे में, राइट। वैसे प्यूर्टो रिको के जितने सिटीजन्स है ना, उनके पास यूएस सिटीजनशिप भी है, ये भी आप ध्यान दीजिएगा। अगला है क्रेडिट गारंटी स्कीम। देखिए, micro small and medium enterprise ministry ने credit guarantee scheme for subordinate debt that is CGSSD और एक साल के लिए एक्सटेंड किया है, that is till March 31 2023। सबसे पहले एक क्रेडिट गारंटी स्कीम का मतलब क्या होता है, देखिए, It was launched by the government of India to make available collateral free credit to the micro and small enterprise sector. तो बेसिकली हमारा जो micro and small enterprise sector है उन्हें कोलैटरल फ्री क्रेडिट प्रोवाइड करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये स्कीम लॉन्च किया था। कोलैटरल फ्री मतलब क्या होता है? मतलब कोई सिक्योरिटी रखने की जरूरत नहीं है, ऐसे ही गवर्नमेंट इन्हें लोन प्रोवाइड कर देगा। ठीक है, बेसिकली एक इकोनॉमी का ग्रोथ के लिए एमएसएमई का ग्रोथ बहुत बड़ा एक रोल प्ले करता है, इसलिए एमएसएमई को सपोर्ट करना बहुत ही जरूरी है कोई भी इकोनॉमी में। ठीक है, तो इसलिए गवर्नमेंट अपने इकोनॉमिक पैकेज में क्रेडिट गारंटी फंड स्कीम को लॉन्च किया था। ठीक है, ये जो स्कीम है इसमें both the existing and new enterprises are eligible, मतलब अगर किसी को नया खोलना है उनको भी लोन मिल जाएगा, जो एग्जिस्टिंग एंटरप्राइजेस है उन्हें भी लोन मिल जाएगा। The government announced the launch of Distressed Assets Fund Subordinate Debt for Stressed MSMEs as part of Atmanirbhar Bharat Package. आप देखिए दोस्तों, ये जो पैकेज है आत्मनिर्भर भारत पैकेज के अंडर आता है, ये आप समझ लीजिएगा। अब आपके पास एक डाउट आया होगा, वो ये होगा क्या है भाई ये credit guarantee scheme for subordinate debt? ये सबॉर्डिनेट डेट वाला शब्द का मतलब क्या है? Subordinate debt is a debt owed to an unsecured creditor that in the event of a liquidation can only be paid after the claims of secured creditors have been met. आप कंफ्यूज हो गया होगा, मैं आपको सिंपल भाषा में समझाता हूं, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले आपको एक चीज समझना है, ये जो क्रेडिट गारंटी फंड स्कीम के अंदर एमएसएमईज को लोन देते हैं ना, ये गवर्नमेंट डायरेक्टली नहीं देते हैं, गवर्नमेंट बैंक को बोलते हैं कि एमएसएमईज को लोन दे दो। अब ये जो क्रेडिट गारंटी फंड स्कीम है ये तो कोलैटरल फ्री है, मतलब एमएसएमईज को कोई कोलैटरल नहीं रखना है लोन के लिए, कोई सिक्योरिटी नहीं देना है। अब आप मुझे बोलिए कि कोई भी बैंक बिना कोई सिक्योरिटी का लोन देगा क्या? नहीं देगा। अब ये जो सिक्योरिटी है ये गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगा बैंकों के लिए, समझ गए आप? मतलब गवर्नमेंट की सिक्योरिटी में बैंक जो है एमएसएमईज को लोन देते हैं। इतना क्लियर है? अब वापस इधर आते हैं, एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको समझाता हूं। मान लीजिए एक एमएसएमई है, ये कंपनी, ये कंपनी ने क्रेडिट गारंटी स्कीम के through State Bank of India से लोन लिया वन करोड़ रुपीस। ठीक है, आप देखिए ये कंपनी का परफॉर्मेंस बहुत बुरा रहा मान लीजिए, और इनका बिल्कुल प्रॉफिट नहीं हुआ, ये लॉस से लॉस चला गया।
अब आप बोलिए ये वन करोड़ रुपीस ये वापस दे पाएगा? प्रॉफिट की जगह इनका लॉस हो गया, अब ये वापस नहीं दे पाएगा, मतलब महीनों तक इनकी जो मंथली इंस्टॉलमेंट्स है वो फेल हो गया। अब एसबीआई के पास क्या ऑप्शन है, आप बताइए मुझे। एसबीआई को तो पैसे वसूल करना है। अब एसबीआई एक कंपनी को लिक्विडेट करेगा क्योंकि बैंक के पास और कोई ऑप्शन नहीं है, है कि नहीं? आप देखिए एक चीज आपको समझना है, ये जो एक कंपनी का सिचुएशन है ना, मतलब लोन लिया और पैसे वापस नहीं दे पा रहे क्योंकि उनका जो बिजनेस है, एंटरप्राइज है, वो पूरा फेल हो गया। ऐसा कंडीशन इंडिया में डेढ़ सारे एमएसएमईज का है। बहुत सारे एमएसएमईज इंडिया में ऐसा है जिनका कंडीशन एक कंपनी जैसा है। तो इस सिचुएशन में गवर्नमेंट लेके आया है क्या? Credit guarantee scheme for subordinate debt. ये स्कीम के थ्रू गवर्नमेंट क्या करते हैं, जितने भी स्ट्रेस्ड एमएसएमई से इन्हें प्रमोट करते हैं। मतलब गवर्नमेंट बैंक को बोलेगा इन्हें और पैसे दे दो, हो सकता है सेम बैंक हो या फिर दूसरे बैंक हो। मतलब एमएसएमई वालों को और एक ऑप्शन दे रहा है और पैसे मिलने के लिए। अब और पैसे मिलने से हो सकता है एमएसएमई और अच्छी तरीके से अपना बिजनेस करेंगे, काम करेंगे और प्रॉफिट कमाएंगे और वापस पैसे भरेंगे, ऐसा हो सकता है ना। इसलिए गवर्नमेंट क्या करते हैं, एक हेल्पिंग हैंड प्रोवाइड करते हैं। देखिए दोस्तों, आपने, आपको पता ही होगा जब एक बिजनेस फेल होता है हमारे पास जो पैसे वो पूरा खत्म हो जाता है। अब हम सोचेंगे अब क्या करें, अब कुछ बचा ही नहीं, हमारे कुछ पैसे नहीं है। अब हम कभी-कभी ऐसे भी सोचते हैं और थोड़े पैसे अगर इन्वेस्टमेंट मिल जाता तो और अच्छी तरीके से मैं बिजनेस करके सब कुछ सेटल करता। तो यही इधर हो रहा है, गवर्नमेंट जो है इन्हें और पैसे देने का एक सुविधा दे रही है। क्लियर? आप देखिए अब आ रही है हमारा सबॉर्डिनेट डेट वाली कहानी। ये स्कीम का नाम है credit guarantee scheme for subordinate debt. तो सबॉर्डिनेट डेट के आपको समझना होगा, इधर क्या लिखा है, a debt owed to an unsecured creditor. इधर अनसिक्योर्ड क्रेडिटर मतलब हमारा ये कंपनी हो गया जो पूरा लिक्विडेट होने वाला था। तो इनको जब डेट प्रोवाइड करते हैं in the event of a liquidation, इनका लिक्विडेशन होने वाला था, ये भी मैंने आपको बताया। And can only be paid after the claims of secured creditors have been made. अब इसका मतलब क्या था, क्या है, आप ध्यान से सुनिएगा। देखिए मैंने क्या बोला था, एसबीआई से इन्होंने वन करोड़ रुपीस लोन लिया था। अब गवर्नमेंट बोल रहा है दूसरे बैंक को इन्हें और पैसे दे दो, यही है ना सबऑर्डिनेट डेट वाली ये जो स्कीम है, मतलब और पैसे मिल जाएंगे। अब एसबीआई क्या बोलेंगे, एसबीआई बोलेगा भाई हमें ऑलरेडी ये वन करोड़ रुपीस देना है, अब आप इन्हें और लोन दे रहे हो। अब मान लीजिए ये कंपनी और एक बार फेल हो गया, नहीं तो ये कंपनी फिर प्रॉफिट कमाया बचा। अब ये जो लोन है, मतलब हमसे एक करोड़ लिया है, आपसे मान लीजिए जो नया इन्वेस्टमेंट है वो पच, मतलब नया लोन है वो पचास लाख का आ गया, तो कौन से पैसे पहले वो वापस देगा? हमसे भी पहले लिया है, इसके बाद आपसे भी लिया है। ऐसा हो सकता है ना आपके पैसे पहले वापस करेंगे क्योंकि आपसे लेटेस्ट लिया है, आपके पैसे से बचा। तो इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए गवर्नमेंट ने सबऑर्डिनेट डेट वाला नाम दिया है। सबऑर्डिनेट डेट हमेशा जूनियर लेवल में होता है, इसे कभी-कभी जूनियर सिक्योरिटी भी बोलते हैं। देखिए, it can only be paid after the claims of secured creditors. सबसे पहले एसबीआई का पैसा देना है, इसके बाद ही सबऑर्डिनेट डेट मिलेगा, समझ गए आप? इसलिए ये नाम दिया हुआ है। मतलब एमएसएमई जब पैसे वापस भरेंगे, सबसे पहले एसबीआई जैसा जो बड़े-बड़े कंपनी से पहले उन्होंने लोन लेके रखा है ना, जो सिक्योर्ड क्रेडिटर्स है, उसको पैसे वापस करेगा, इसके बाद ये जो सबऑर्डिनेट डेट दे देगा। मतलब सबऑर्डिनेट डेट सबसे लास्ट में सेटल किया जाएगा। तो आई होप आपको समझ में आया होगा, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया होगा, और एक बार आप सुन लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो इतना डीप जाने की कोई जरूरत नहीं है, मैं बस आपका बेसिक क्लियर कर रहा था, ठीक है। जब मैं अब मैं तो आपको वन लाइनर पढ़ा रहा हूं, मैं ऐसे ही बोल के जा सकता था, पर मेरे को ना चेन नहीं मिलती, जब ऐसे ही पढ़ के आपको कुछ समझ में नहीं आया तो क्या फायदा है कि नहीं। तो credit guarantee scheme for subordinate debt मतलब आप समझ गए ना, ऐसा डेट प्रोवाइड करवाएगा गवर्नमेंट जो है, जो सबसे लास्ट में पे किया जाएगा, समझ गए। तो यह है credit guarantee scheme. I hope आपको क्रेडिट गारंटी स्कीम क्या होता है, ये काम कैसे करते हैं और सबऑर्डिनेट डेट वाली स्कीम क्या है समझ में आया होगा। अब और एक डाटा इधर लिखा है, there are around 6.3 crore MSMEs in India. देखिए एमएसएमईज कितना है इंडिया में, 6.3 करोड़ है। मैंने आपको पहले ही बोला MSMEs backbone of the economy आप बोल सकते हो। एमएसएमईज को आप जितना सपोर्ट करोगे ना, जितना वो अच्छी तरीके से परफॉर्म करोगे, हमारी इकोनॉमी बहुत अच्छी तरीके से परफॉर्म करने लगेंगे। चाइना में यही तो हो रहा है, चाइना की जो एमएसएमईज है वो बहुत अच्छी तरीके से काम करता है, इसलिए उनका उतना क्या बोलते हैं डेवलपमेंट है, ठीक है। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको समझ में आया होगा। आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिएगा कि ये जो credit guarantee scheme for subordinate debt के बारे में आपको समझ में आया या नहीं। सो लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.